Hey guys, welcome back to new video. आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि Telegram एप्लीकेशन को कैसे यूज करना है, कैसे इस पे चैनल बनाना है, कैसे इसमें ग्रुप बनाना है, कैसे जो है कोई भी मूवी को या वेब सीरीज को डाउनलोड करना है, कैसे इसमें जो है किसी भी ग्रुप में या किसी भी चैनल में ज्वाइन करना है। सारा इन्फॉर्मेशन Telegram के बारे में इस वीडियो में बताया हूं, सो वीडियो को देखते रहिएगा लास्ट तक। अगर आप ये वीडियो को देख लेते हैं तो Telegram के रिलेटेड आपको कोई भी वीडियो देखने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। सो ये वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। उससे पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, मुझे पहली बार देख रहे हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए, और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। Telegram app डाउनलोड करने के लिए आपको प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सर्च करना है telegram app. Telegram जैसे ही सर्च करेंगे तो यहाँ पर आ जाएगा Telegram. आपको इसको इंस्टॉल करना है। 25 MB का ये एप्लीकेशन है तो बहुत जल्दी इंस्टॉल हो जाएगा और आपके फ़ोन में ज़्यादा ये स्टोरेज भी नहीं लेगा। तो चलिए इसको कर लेते हैं इंस्टॉल। Telegram app को इंस्टॉल करने के बाद आपको ओपन कर लेना है। ओपन आप जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा Telegram. इसको आप स्लाइड करके आप सब कुछ इसमें पढ़ सकते हैं। नीचे आपको एक ऑप्शन मिलता है स्टार्ट मैसेजिंग, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको जो है एक रिसीव कॉल होगा ऑटोमेटिक, जो कि कंफर्म किया जाएगा। आपको ओके पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे कंट्री कोड 91 रहेगा, उसे वैसे ही रहने दीजिएगा। उसके बाद में जो है यहाँ पर आपको नंबर जो है अपना मोबाइल नंबर वो टाइप कर देना है। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद आपको नीचे इस पर राइट पर क्लिक कर देना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको ओके पर क्लिक करना है, फिर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर थोड़ी देर बफरिंग होगा। आपके मोबाइल नंबर पर जो है यहाँ पे अभी एक मिस कॉल आएगा, जिससे क्या होता है कि Telegram आपको वेरीफाई कर लेता है। तो यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर डाल दिया है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि don't accept the call, यानी कि जो कॉल इस पर अभी आएगा उसको एक्सेप्ट नहीं करना है, क्योंकि वो ऑटोमेटिक जो है कट हो जाएगा। एक छोटा सा मिस कॉल आएगा। तो यहाँ पर मैं वेट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर जो है एक छोटा सा मिस कॉल आया है, यहाँ पर देख सकते हैं, और ये मिस कॉल आया है उसके बाद जो है वेरीफाई हो गया है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि पहला नाम डालना है, फर्स्ट नेम यहाँ पे डालना है, तो मैं अपना फर्स्ट नेम डाल देता हूँ। यहाँ पर आपको जो है लास्ट नाम डाल देना है। उसके बाद इमेज पर आपको क्लिक करके अपना गैलरी से अपना इमेज को चूज़ करके लगा लेना है, अपना प्रोफाइल पिक। प्रोफाइल पिक लगाने के बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर अलाउ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपका Telegram एप्लीकेशन में जो है अकाउंट बन गया हुआ है। अब यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि चैनल कैसे बनाना है और इसको यूज कैसे करना है। तो सबसे पहले यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि लेफ्ट साइड में थ्री लाइन है, आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको आपका नाम दिख जाएगा और आपके नाम के साथ आपका मोबाइल नंबर दिख जाएगा।
अगर आप एक से ज़्यादा ज़्यादा अकाउंट यूज करना चाहते हैं तो इस राइट डाउन एरो पर आपको क्लिक कर देना है और ऐड अकाउंट पर क्लिक करके आप एक से ज़्यादा अकाउंट को यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको न्यू ग्रुप का ऑप्शन मिल जाता है। अगर आप ग्रुप बनाना चाहते हैं तो आपको न्यू ग्रुप पर क्लिक करना है। आपको जो भी पीपल है जिसको भी ऐड करना चाहते हैं अपने ग्रुप में उसको आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे एरो पर क्लिक कर देना है। उसके बाद अपने ग्रुप का नाम यहाँ पर डालना है। ग्रुप का नाम डालने के बाद आपको नीचे फिर से टिक आउट पर क्लिक कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर भी अपलोड कर पा रहे हैं, कर पा सकते हैं सॉरी। और यहाँ पर जो है आप मिनिमम जो है दो लाख मेंबर को ऐड कर सकते हैं एक ग्रुप में। मतलब कि अगर आप एक ग्रुप बनाते हैं तो दो लाख लोगों को इसमें जो है ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ से मैं बैक जाता हूँ, आपको ग्रुप बनाना मैंने बता दिया। कॉन्टैक्ट पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके मोबाइल में जितने भी कॉन्टैक्ट है और जो जो अवेलेबल है आपके telegram में, मतलब कि जिस जिसका जिसका telegram में अकाउंट है वो सबका इसमें नाम आपका दिख जाएगा। तो जिसको भी ऐड करना चाहते हैं इसमें से आप ऐड कर सकते हैं। या अगर आप चाहते हैं कि आपके आसपास में कोई telegram चला रहा है उसको भी देखना, तो फाइंड पीपल नियर बाई पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे अलाउ एक्सेस पर क्लिक करना है, अलाउ पर क्लिक कर देना है। उसके बाद थोड़ी देर यहाँ पे इंतज़ार करना है। उसके बाद आपके आसपास में जितने लोग जो है telegram यूज कर रहे हैं वो सबका जो है यहाँ पे नाम आ जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं 95 यानी कि 100 लोग जो है वो है वो मेरे घर के आसपास में telegram यूज करते हैं। तो यहाँ से मैं उनको भी ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ से चलते हैं बैक। उसके बाद आपको यहाँ पर मैं बता दूँ तो यहाँ पर कॉल का ऑप्शन मिल जाता है आपको। पीपल नियर बाई मैंने बता ही दिया। सेव मैसेज आप देख सकते हैं। सेव मैसेज पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर जो है ये क्लाउड का आपको एक स्टोरेज मिल जाता है। जैसे गूगल ड्राइव होता है या मोबाइल फ़ोन में जो मेमोरी कार्ड होता है हम लोग उसमें कुछ भी स्टोर करके रखते हैं, वैसे ही आप telegram पर भी कुछ भी चीज़ जो है स्टोर करके रख सकते हैं। मान लीजिए कि यहाँ पर मैं चाहता हूँ कुछ स्टोर करके रखना, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। अपने गैलरी में आ जाना है। गैलरी में आने के बाद कोई भी चीज़ यहाँ पर मैं अगर सेंड करता हूँ तो ये स्टोरेज में सेव हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं मैं फ़ोटो को एक अपलोड किया हूँ तो ये यहाँ पर सेव हो जाएगा। अब इसको बाद में देखना होगा तो क्या करना होगा कि आपको telegram पर आ जाना होगा, राइट क्लिक करना होगा और सेव मैसेज पर आपको क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आपका जो भी मैसेज है वो सेव मैसेज में आपका दिख जाएगा। या आप डायरेक्ट सर्च पे जा सकते हैं और यहाँ पर सर्च कर सकते हैं सेव मैसेज। तो यहाँ पर आपका जितना भी मैसेज होगा या कोई फाइल होगा वो यहाँ पर दिखना स्टार्ट हो जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पर सेटिंग का। तो सेटिंग पर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका प्रोफाइल ओपन हो जाता है, जहाँ से आप चाहें तो अपना मोबाइल नंबर जो है मोबाइल नंबर जो है यहाँ से आप चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यूज़र नेम यहाँ पे लिखा हुआ है नन है, तो आपको क्या करना होगा कि सबसे पहले आपको एक यूज़र नेम बना लेना होगा ताकि आपके ही यूज़र नेम से लोग आपको सर्च कर पाएँ। वैसे आपके मोबाइल नंबर से भी लोग आपको सर्च कर पाएंगे, पर यूज़र नेम रहता है तो देने में कहीं पे अच्छा लगता है। तो आपको क्या करना है, यूज़र नेम पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको जो है यूज़र नेम बना लेना है। कभी-कभी यहाँ पर यूज़र नेम अवेलेबल नहीं होता है तो वो आपको देख लेना होगा।
तो मैंने यहाँ पे यूज़र नेम डाला है आदि AadiSingh six nine zero one, जो कि मेरा इंस्टाग्राम का भी आईडी है, तो ये अवेलेबल है। तो आपको यहाँ पे टाइप कर देना है, अवेलेबल होगा तो उसके बाद आपको टिकआउट पर क्लिक कर देना है, तो आपका यूज़र नेम जो है बन जाएगा। अब यही यूज़र नेम आप कहीं पर भी किसी को देते हैं और वो अपना Telegram एप्लीकेशन में जाकर आपका यूज़र नेम सर्च करता है तो आपका प्रोफाइल जो है ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको बायो मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आप अपना बायो को जो है अपलोड कर पाएंगे, बायो जो है लिख पाएंगे। यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एंड साउंड का ऑप्शन मिल जाता है, जिस पर क्लिक करके जो है आप अपने नोटिफिकेशन को देख सकते हैं, नोटिफिकेशन को ऑफ कर सकते हैं। यहाँ पे प्राइवेसी सिक्योरिटी मिल जाता है, डाटा स्टोरेज मिल जाता है, चैट का सेटिंग मिल जाता है। इस पर क्लिक करके अपना चैट जो है अगर आप डार्क करना चाहते हैं तो डार्क यहाँ से कर सकते हैं, नाइट कर सकते हैं, डे कर सकते हैं या क्लासिक आप कर सकते हैं। उसका मैसेज का जो है कॉर्नर कितना रखना है, वो जितना भी आप जो भी सेटिंग करना चाहते हैं, अपने मैसेज का टेक्स्ट का साइज कितना होना चाहिए, ये सब आप यहाँ से जो है मैनेज कर पाएंगे। उसके बाद यहाँ पे फोल्डर बना सकते हैं आप, डिवाइस बना सकते हैं। और उसके बाद हेल्प अगर चाहिए तो आप Telegram के जो भी ऑनर है या जो भी यहाँ पे हेल्प वाले हैं उनसे आप हेल्प भी ले सकते हैं। अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि चैनल कैसे बनाना है। तो आपको चैनल बनाने के लिए क्या करना होगा कि यहाँ पे एडिट का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे आपको न्यू ग्रुप का ऑप्शन मिलता है, जिस पर क्लिक करके आप एक नया ग्रुप बना सकते हैं और उस ग्रुप में किसी को भी ऐड कर सकते हैं। जैसे व्हाट्सएप पे ग्रुप बनाते हैं सेम वैसे ही यहाँ पर भी ग्रुप बना सकते हैं। न्यू सीक्रेट चैट मिल जाता है, जिस पर क्लिक करके आप किसी से प्राइवेट चैट करना चाहते हैं और चाहते हैं कि वो Telegram के एप्लीकेशन में ना दिखे, वो प्राइवेट ही रहे, तो आप यहाँ से किसी से चैट कर सकते हैं, वो प्राइवेट में रहेगा। उसके बाद अगर आप चैनल बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा हुआ है न्यू चैनल, आपको इस पर क्लिक कर देना है। नीचे लिखा हुआ है क्रिएट ए न्यू चैनल, तो यहाँ पे आपको क्रिएट चैनल पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे चैनल का नाम डाल देना है, तो मैं यहाँ पे चैनल का नाम AadiSingh डाल देता हूँ। चैनल का नाम डालने के बाद आप चाहें तो यहाँ से कोई इमोजी भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आप अपने चैनल का डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं और यहाँ पर पिक्चर पर क्लिक करके आप चाहें तो यहाँ से प्रोफाइल फ़ोटो को भी अपलोड कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं प्रोफाइल फ़ोटो को अपलोड नहीं करता हूँ। तो चैनल बनाने के बाद आपको क्या करना है, टिकआउट पर आपको क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर आपका चैनल जो है बन जाएगा। अब यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलता है कि क्या आप अपने चैनल को जो है पब्लिक रखना चाहते हैं या क्या आप अपने चैनल को प्राइवेट रखना चाहते हैं। तो अगर आप पब्लिक रखना चाहते हैं तो पब्लिक पर क्लिक कर दीजिए, अगर आप चाहते हैं कि आपका चैनल प्राइवेट हो तो आप प्राइवेट पर क्लिक कर दीजिए। तो मैं यहाँ पे पब्लिक रखना चाहता हूँ ताकि मैं यूट्यूब चैनल पर शेयर करूँ और मेरा जो चैनल अभी मैं बना रहा हूँ ये चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, तो आप ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। उसके बाद पब्लिक लिंक का ऑप्शन मिलता है, आपको इस पर क्लिक करना है और आपको खुद का एक लिंक बना लेना है। तो टी डॉट एम ई और उसके बाद स्लैश रहेगा ही और उसके आगे जो है आपको जो है अपना एक लिंक बना लेना है। तो मैं यहाँ पे एक लिंक बना लेता हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे जो मैं टाइप किया हूँ यहाँ पे आ रहा है कि sorry this name is already taken. तो आपको क्या करना है कि ऐसे ही करके आपको जो है एक लिंक बना लेना है। तो मैं यहाँ पे लिंक बना लेता हूँ।
तो यहाँ पर मैंने लिंक बना लिया है, जो कि लिंक है मेरा T dot M E slash Aadi Singh nine two one one. उसके बाद आपको क्या करना है कि टेकआउट पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद इस चैनल में आप जिसको अभी ऐड करना चाहते हैं उस पर आपको टिकआउट कर देना है और नीचे से आपको जो है एरो पर क्लिक कर देना है। तो ये आपका चैनल बन गया AadiSingh के नाम से, ए एस लिखा हुआ है। अगर आप चाहते हैं उसमें प्रोफाइल फ़ोटो लगाना तो प्रोफाइल फ़ोटो लगा सकते हैं। अब दोस्तों ये जो आपका लिंक बना है, इस लिंक को चाहे तो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं और ये लिंक अगर आप किसी को शेयर करते हैं तो डायरेक्ट आपके चैनल में जो है वो लोग आकर ज्वाइन हो जाएगा। अब ज्वाइन कैसे होगा मैं आपको बता देता हूँ। मान लीजिए मैं यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र को ओपन करता हूँ। क्रोम ब्राउज़र को ओपन करने के बाद इसमें मैं ये लिंक को जो है सर्च करता हूँ। ये लिंक को मैं जैसे ही सर्च करूँगा तो Telegram का ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो जाएगा, जहाँ पर बोला जाएगा। यहाँ पे अभी मेरा नेटवर्क काफ़ी स्लो है, जिसके वजह से ये अभी नहीं हो रहा है, तो मैं थोड़ी देर के बाद आपको करके दिखा दूंगा। तो यहाँ पर मेरा चैनल जो है बन गया हुआ है। अब यहाँ पे देख सकते हैं AadiSingh लिखा हुआ है। फोर मेंबर को मैंने इसमें ऐड कर दिया है और ऐड मेंबर पे क्लिक करके और भी मेंबर को मैं ऐड कर सकता हूँ। ए एस लिखा हुआ है, इस पे चाहें तो आप अपना जो है प्रोफाइल फ़ोटो लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे आप जो है इस ग्रुप में जो है या ये जो चैनल आपका है ग्रुप में भी आप दो लाख को ऐड कर सकते हैं और अपने जो चैनल है Telegram का इस चैनल में भी आप जो है दो लाख को ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है दो चीज़ मैंने बनाया है, एक चैनल क्रिएटेड यहाँ पे देख सकते हैं और you created the group. मैंने दो चीज़ बनाया है अभी, एक चैनल बनाया है, एक ग्रुप बनाया है। तो ये हो गया आपका जो है चैनल जो कि AadiSingh है और इस पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि चैनल क्रिएटेड और चैनल ग्रुप, जिससे अगर आपका सेम नाम है तो आपको पता चल जाएगा कि चैनल कौन सा है, ग्रुप कौन सा है। तो ये रहा मेरा चैनल, इस चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप मेरे चैनल पे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चैनल पे ज्वाइन करने से फ़ायदा ये होगा कि आप कोई भी क्वेश्चन पूछेंगे तो उसका आंसर आपको यहीं पे मिल जाएगा। तो I hope कि Telegram यूज करना आपको आ गया होगा। अगर आप किसी को मैसेज करना चाहते हैं तो कैसे कीजिएगा, जैसे व्हाट्सएप पे टाइप करते हैं वैसे यहाँ पे टाइप करके सेंड कर सकते हैं। और कोई भी डॉक्यूमेंट सेंड करना होगा तो इस पर आपको क्लिक करना होगा, उसके बाद जो भी फाइल है, फ़ोटो है, वो आप सेंड कर पाएंगे। और किसी से अगर आपको Telegram पर चैट करना होगा तो आपको क्या करना होगा कि उसका नाम आपको सेव कर लेना है और वो Telegram पर अवेलेबल होगा तो आपको यहाँ पर Telegram दिख जाएगा। उसके बाद उस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको Telegram पर किसी को भी मैसेज करना हो तो ऐसे करके आप मैसेज कर सकते हैं। उसके बाद Telegram पर आपने देखा होगा कि बहुत लोग बोलते हैं कि Telegram से मूवी डाउनलोड होता है, तो अगर मूवी डाउनलोड करना चाहते हैं तो वो कैसे होगा, आपको सर्च पर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको सर्च कर देना है हिंदी मूवी, ऐसे करके हिंदी मूवी या जो भी आपको चाहिए वो आप यहाँ पर सर्च कर दीजिएगा तो आपके सामने बहुत सारे जो है Telegram का चैनल आ जाएगा, उसमें आप बहुत आसानी से ज्वाइन हो पाएंगे। और ऐसे करके जो है यहाँ पे अभी मेरा नेटवर्क स्लो है जिसके वजह से यहाँ पे सर्च हो, नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पर आपको सिंपल है कि आप सर्च कर लीजिएगा। सर्च करने के बाद ग्रुप आ जाएगा, बहुत सारे चैनल आ जाएगा जिसमें भी आप ज्वाइन करना चाहते हैं उसमें क्लिक करके आप ज्वाइन जो है कर पाएंगे। तो I hope कि मैंने आपको बता दिया कि Telegram यूज कैसे करना है। कोई भी क्वेश्चन होगा तो नीचे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं या डायरेक्ट मेरे चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए और वहां पर आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो जैसे कि आपने देख लिया कि Telegram एप्लीकेशन को यूज कैसे करना है। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक आप जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए ख्याल रखिए अपना। Good bye, take care.